रेडीमेड नकाब को कैसे फिटिंग किया जाता है वो तरीका मैं बताऊंगा। ये देखिए, इसमें बहुत सारा वर्क दिया गया है। ये वर्क से आप जब सिलाई कीजिएगा तो ध्यान दीजिएगा कि आपका सुई इस वर्क में ना पड़े, नहीं तो आपका सुई भी टूट सकता है। सबसे पहले इसमें मेजरमेंट में दिखाता हूँ। आपका अगर सूट पैंतीस इंची चेस्ट है तो इसको कितना लूज देना है, तो इसमें तीन इंच लूज देना है। देखिए अड़तीस इंच रखना और कमर इकतीस इंच है तो पैंतीस इंच रखना है, इसमें भी तीन इंच लूज देना है। सबसे पहले यहाँ पे जो पहले सिलाई लगाए हैं वहाँ से माइनस कर लेना है। मैं यहाँ पे सवा एक इंच पे निशान लगाता हूँ, सिलाई से माइनस कर लेता हूँ। जो पहले का रेडीमेड सिलाई जो होता है वहाँ से माइनस कर लेना है और फिर यहाँ से चेक कर लेना है कि वो जो निशान लगाए वहाँ पे अड़तीस इंच आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो देखिए यहाँ पे साढ़े उन्नीस इंच आ रहा है, तो हमको सवा उन्नीस इंच रखना है, तो थोड़ा सा फिर इसको कम कर लेना है। और यहाँ फिर आपको कमर का मेजरमेंट कर लेना है। तो ये देखिए कमर का जो मेजरमेंट होता है साढ़े तेरह या चौदह इंच में रखा जाता है। तो यहाँ पे मैं सोलह इंच पे निशान लगाता हूँ और यहाँ पे सात इंच है और यहाँ इधर भी सात इंच पे निशान लगा लेता हूँ। वो एक सीधा हो जाएगा दोनों तरफ। और फिर यहाँ देख लेना है कि पैंतीस इंची आ रहा है कि नहीं। फिर वहीं सिलाई से माइनस कर लेना, एक इंच पे निशान लगाया, दूसरी तरफ भी एक इंच पे निशान लगा रहा हूँ और फिर चेक कर लेना कि कितना आ रहा है। तो ये देखिए अठारह इंच आ रहा है, तो इसको भी थोड़ा सा कम कर लेना है। अब देखिए यहाँ पर पैंतीस इंच आ रहा है, साढ़े सत्रह इंच। उसके बाद बाजू का मोहरी में यहाँ से एक निशान लगाया मैंने और देखता हूँ मेजरमेंट करके। ये देखिए साढ़े आठ इंच इसको रखना है, फुल बाजू है ये, तो साढ़े आठ इंच भी रखिएगा तो आपका फिटिंग बाजू आ जाएगा। और यहाँ से फिर सिलाई लगाना है। वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि कैसे नकाब को फिटिंग किया जाता है वो आपको समझ में आएगा। और यहाँ पे जो कमर के सामने एक पट्टी दिया रहता है तो उसको ध्यान दीजिएगा कि पट्टी आप सही से सेट कर लेना है, उसके बाद सिलाई लगाना है। और जिस जगह पे वर्क दिया है वहाँ पे सिलाई हल्का हल्का लगाना है ताकि आपका सुई टूटे नहीं।
ये देखिए एक साइड का सिलाई लग चुका है। अब दूसरे साइड में आपको वो जो निशान लगाए हैं कमर के सामने, यहाँ से सिलाई लगाना है। इस तरह मेजरमेंट से आप अपना नकाब को अच्छी तरीके से फिटिंग कर सकते हैं। दूसरे बाजू का मोहरे भी मेजरमेंट कर लेना, देखना साढ़े आठ इंच जो दूसरे बाजू में था, पहले बाजू में, दूसरे बाजू में भी साढ़े आठ इंच रखना है। ये देखिए यहाँ तक सिलाई लग चुका है। उसके बाद आपको जो कमर से सिलाई लगाए थे वहाँ से आपको नीचे तक सिलाई लगाना है। और जो पट्टी ये दिया गया है कमर के सामने, वो पट्टी भी सेट कर लेना है और फिर सिलाई लगा देना है। ये देखिए सिलाई लग चुका है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।